बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी वार्षिक महोत्सव में आए हुए विद्वद्गण एवं समस्त सुंदर साथ को मेरा प्रणाम जी। अक्षरातीत धामधनी के अनंत गुण है, उसमें से एक गुण की भी बखान करना इस नश्वर जीवा से संभव तो नहीं है, परंतु फिर भी उनकी एक गुण है जिसके विषय में मैं उसमें प्रकाश डालने का प्रयास करता हूँ। सो श्री महामती जी के धाम हृदय में विराजमान अक्षरातीत ये कहला रहे हैं कि कृपा है कई विध की ए जो तीनों सृष्टि ऊपर, एक एक पर कई विध इनका बेवरा सुनो दिलधर। इस चौपाई में यह दर्शाया गया है कि श्री राज जी संपूर्ण ब्रह्म सृष्टि एवं जीव सृष्टि तथा ईश्वरीय सृष्टि पर अपनी कृपा दृष्टि किस प्रकार बनाए रखे हैं। बल्कि तीनों सृष्टि नहीं बल्कि धनी के चरणों में आने वाले प्रत्येक व्यक्ति पर धनी पल पल उनकी मेहर की वर्षा के रह, की कर रहे हैं, परंतु अपनी पात्रता के अनुकूल वे उतना ही ग्रहण कर पाते हैं जितनी उतनी पात्रता की आकार होती है। जिस प्रकार सूर्य अपनी किरणों के द्वारा संपूर्ण पृथ्वी की सतह पर समान भाव से अपनी प्रकाश अर्पण करता है, चाहे वह पेड़ हो, पत्ते हो या गंदगी की ढेरी क्यों न हो, लेकिन वह किसी पर भी भेदभाव नहीं कर पाता। उसी प्रकार अक्षरातीत धामधनी भी अपनी संपूर्ण तीनों सृष्टियों पर पल पल मेहर बरसा रहे, लेकिन कोई कम या तो अधिकता इस इसलिए ग्रहण कर पाते हैं क्योंकि उनकी पात्रता उसके अनुकूल होता है। तो जीव सृष्टि के लिए कहा गया है कि सुबुध निकट न आवही तो कही चले बाहर दृष्ट, आत्म दृष्ट न ले वही तो कही आ, तो कही जीव सृष्टि स्वप्न की सृष्टि। अर्थात जो जीव सृष्टि होती है उनकी बहिर्मुखी होती है और वह पात्रता को उनकी पात्रता बहुत ही न्यून रहती है, क्योंकि जीव सृष्टि स्वप्न से उत्पन्न हुई है, इसलिए उनको कम पात्रता कहा गया है। वैसे तो जीव सृष्टि में भी अनेक योगी, तपस्वी एवं भक्तजन हो हो चुके हैं, जिन्होंने संसार के इस माया के स्वप्न सुख एवं क्षणिक सुख को त्याग कर धनी के चरणों में रहकर पल पल उनकी छत्र छाया में उन अपनी जीवन को समर्पित कर रखा है, क्योंकि उनकी संख्या अत्यधिक न्यून होने के कारण उन्हें जागृत, सुसुप्ति एवं स्वप्न की तीनों अवस्थाओं में पशुओं की तरह इस माया के विषयों में भटके रहने का भटके रहने का कहा गया है। और ईश्वरीय सृष्टि में के विषय में श्री महामती जी कहते हैं कि सृष्ट जो ईश्वरी, सृष्ट जो ईश्वरी, और उनके विषय में यही कह रहे हैं कि जो ब्रह्म सृष्टि होती है वह जीव सृष्टि से कुछ अधिक पात्रता होती है, वह उनकी हृदय भी अति पवित्र होती है और वह अनेक प्रकार से इस संसार के माया को भी वह त्याग कर धनी के चरणों में रहती है। और ब्रह्म सृष्टि के लिए कहा गया है, ब्रह्म सृष्टि आई अर्श से जित इंद्री सुध अंग। ब्रह्म सृष्टि कौन है? वह अक्षरातीत के ही आनंद अंग है जो परम धाम से आई है और उनकी अंतस्करण भी अति पवित्र होती है और वह भी इस माया के सुखों को छोड़कर धनी के चरणों में अपनी परातम की श्रृंगार को सजकर पल पल उनके चरणों में रहते और उनकी नियामतें को प्राप्त करते हैं। ये तो तीनों सृष्टि की विषय में है कि किस प्रकार वह अपनी पात्रता के अनुकूल धनी की नियामत को प्राप्त कर सकते हैं। यदि दो सृष्टि, ईश्वरीय सृष्टि एवं ब्रह्म सृष्टि भी कुछ ना करे तो उनको भी धनी की नियामतें नहीं मिल सकती हैं, क्योंकि श्री राज जी कहते हैं कृपा करनी माफक, कृपा माफक करनी, अर्थात धनी उसी पर मेहर करते हैं जो धनी के चरणों में अपनी जीवन को संपूर्ण रूप से उनके चरणों में अपने जीवन को समर्पित करता है। क्योंकि बीतक के उदाहरणों के द्वारा समझा जा सकता है, Satguru धनी श्री देवचंद्र जी के दो पुत्र, एक नस्ली एवं नजरी, दोनों पर ही समान कृपा थी, परंतु हम दोनों को अलग अलग रूप में जानते हैं। एक नस्ली पुत्र जो उनके चरणों में बचपन से उनके सानिध्य में रह चुके हैं, परंतु उन पर भी कोई प्रतिबंध नहीं था कि वह चर्चा नहीं सुन सकते, ध्यान ध्यान इत्यादि नहीं कर सकते, परंतु उनके पात्रता के अनुकूल वह कुछ नहीं कर पाए। और उनकी नजरी पुत्र श्री मेहराज जी, उन्होंने बचपन में ही बारह वर्ष में उनके चरणों में आकर अपनी पात्रता को बढ़ाकर वह धन्य धन्य हो चुके हैं। इसी प्रकार और एक उदाहरण मिलती है सेठ लक्ष्मण दास, उनके भी देखा जाए तो उन पर कहर बरसाई गई, परंतु धनी की दो प्रकार की मेहर होती है, एक बातिनी मेहर तथा जाहिरी मेहर। उनके ऊपर बातिनी मेहर हुई, जिसके कारण वह मामती लालदास जी के नाम से हम सब उनको याद रखते हैं। उसी प्रकार बीतक में इस प्रकार से कई उदाहरण मिल जाते हैं, जिस प्रकार पन्ना जी में आने पर पाँच हजार की जमात थी, उसमें जीव सृष्टि तथा ईश्वरी सृष्टि एवं ब्रह्म सृष्टि तीनों सृष्टि थी, परंतु जब श्री जी चर्चा किया करते थे तो रात के अधिक बज जाने के कारण कई जीव सृष्टि अपनी और माया की ओर अर्थात उनको नींद आने लगती थी तो वह चर्चा से उठकर चले जाते थे। ईश्वर सृष्टि और अधिक समय तक रहती थी, परंतु ब्रह्म सृष्टि धनी के चरणों में हमेशा पल पल उनकी छत्र छाया में रहकर चर्चा ध्यान आदि श्रवण मंथन किया करते थे। परंतु तीनों सृष्टि पर कोई प्रतिबंध नहीं था कि वह इतना देर उनकी चर्चा सुने, परंतु अपनी पात्रता के हिसाब से वह उतना ही ग्रहण कर पाते हैं जितना उनकी पात्रता के आकार होती है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है कि श्री राज जी किसी पर भेदभाव नहीं करते, क्योंकि सुर असुर सबों के पति सब पर एक ही दया, देते दीदार सबन को जिन्हू साई जिन्हू जैसा चाहिए। अर्थात हम जिस प्रकार उनको चाहते हैं उसी प्रकार हमें भी दर्शन हो जाएंगे, लेकिन हमारी पात्रता के आकार से उतना ही उनकी कृपा को ग्रहण कर पाएंगे जितना हमारी पात्रता होगी। क्योंकि बीतक में और एक उदाहरण मिलता है इसी प्रकार, जब दिल्ली में श्री जी थे तो बिहारी जी की ओर से Prem जी, नाग जी तथा संग जी अपनी गादी पर इमाम लाने के लिए श्री जी की सानिध्य में गए। जब श्री जी के द्वारा चर्चा इत्यादि श्रवण किया तो उन, उन्होंने श्री जी को मोहम्मद साहेब एवं सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी के रूप में उनको दर्शन मिला। परंतु उस समय तो तीनों को विश्वास हो गया और सभी सुंदर साथ को यह पत्र भी लिखवा कर भेजवा दिए कि मीरा जी के अंदर ही धामधनी की बैठक है एवं वही इस जागनी ब्रह्मांड में धामधनी है। परंतु जब उस चटाई से उठ गए तो Prem जी तो वहीं रह गए, परंतु वापस संग जी एवं नाग जी चले गए, क्योंकि तीनों को ही एक साथ सदगुरु धनी श्री देवचंद्र जी की बैठक दिखाई दी, परंतु पात्रता के अनुकूल उनको उतना ही ग्रहण कर पाए जितना उनकी पात्रता के आ, पात्रता के आकार हुआ। क्योंकि प्रत्यक्ष उदाहरण में देखा जाए तो प्रतिवर्ष की भांति इस वर्ष भी वार्षिक महोत्सव हुआ है, परंतु इस समय सुंदर साथ की संख्या अत्यधिक न्यून रही है। उसके कारण यह है कि किसी पर भी सुंदर साथ पर प्रतिबंध नहीं लगाया गया कि इस वर्ष कोई सुंदर साथ ना आए, क्योंकि यहाँ की ये जागनी ब्रह्मांड की उद्देश्य यह है कि संपूर्ण सुंदर साथ को आत्मा जागृति कराए एवं परम धाम की और वापस जागृति आए और वह परम धाम वापस जा सके। परंतु इस समय वह क्यों नहीं आए? ऐसा नहीं है कि और भी जो सुंदर साथ है उन पर धनी मेहर नहीं कर रहे, लेकिन वह इस समय क्यों नहीं आ पाए? क्योंकि उनका पात्रता ही इतना है। जैसे उदाहरण के लिए कोई व्यक्ति कहीं पर पानी में डूब रहा है, यदि हम उसको बचाना चाहे, यदि हम हाथ दे, अगर वह वापस हमारी ओर हाथ ना दे तो उनको हम बचा नहीं सकते। उसी प्रकार धामधनी अपनी सानिध्य में सभी सुंदर साथ एवं ब्रह्मसृष्टि तथा उनके चरणों में आने वाले प्रत्येक व्यक्ति पर समान कृपा कर रहे हैं, परंतु हम पात्रता को उल्टा कर रखे या हम उनकी ओर थोड़ा भी अग्रसर नहीं हो पाते तो हम उतना ही कृपा को ग्रहण कर पाते। सो अब हमें धामधनी की दिखाए हुए मार्ग पर चलकर अपने जीवन को उनके चरणों में सर्वस्व समर्पित कर पात्रता को बढ़ाना है एवं अपने जीवन को धन्य धन्य कर हमें परमधाम में वापस जागृत होना है। सो मैं इन्हीं शब्दों के द्वारा यहाँ पर अपनी वचनों को विराम देना चाहता हूँ। बोले श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। प्रणाम।